हेलो इबरीवन अजर्ट आप मेगी पर तौ आज हम हमें छीजी मैगी रस्पी और साथ में चीज भी तो आज में मेगी को ऑर ज़्जादा एक्षपेलमेंट करके इन दोनों को एक साथ इतका मेगी को फ्लेवर देते हैं तो चलिए आप भी चीजी मैगी की ड LISA बताएगा कि को हमारी रेस्पी कैसी लगी चले इस रेस्पी को बनाना शुरू करते हैं और हाँ इस चीजी मैगी को हमने विदाउट क्रीम बनाया है सो लेट स्टार्ट अबसे पहले हमें कढ़ाई पर डालेंगे बटर यहां पर मैंने होममेट बटर यूस किया है इसका लिंग मैंने फ़िए करेंगे उससे धारbungतान लिंगी का यहुंद को भूण हाँ बहुत ही टेस्टी आता है यह इसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे चॉपट कैप्सिकम आप कलरफुल गयोशॉच कर सकते हैं नापर two table मैंने चॉप्ट कैप्सिकम को हमें बिल्कुर भी स्वाय नहीं करना है तो फटा-फट से डालेंगे काले मिर्च पाउडर वन फोच टीस्पून टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और साथ ही डालेंगे और गैनो जिससे इसका फ्लीवर और भी यमी हो जाएगा अब इन सारे की कि यह अगaro Med Yuk mes ef हो दो किया है साथ में यहां पर मेंगी टेस्ट मेकर आप अगर एक्स्ट में टेस्ट में कर प्क्र लाना चाते हैं तो आप इसे मैं डा सकते हैं इसके बाद हम आप अश्पी नालेंग यह एसे छी उत किया है इसके बाद अब डालेंगे मिल्क वन कप नॉर्मल मिल्क मैंने आप यूज किया है अब इसे हम कवर कर देंगे दो मिनट के लिए दो मिनट के बाद हम इसे अब विदाउट लिट पकाएंगे जब तक इसमें अच्छा सब बॉयल नहीं आ जाता है यकीन मानिए यह अगर आपको यहां पर वेज नहीं पसंद है तो आप यहां पर विदाउट वेज भी इसे बना सकते हैं चीजी मैगी के साथ साथ हमने सेजवान मैगी और साथ ही वाइट सॉस मैगी के रस्पी बी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दी है आप सब जरूर उस मैगी को एक ट्राइब करेंगा तो चली अब हम इस मैगी को पटा पट से प्लेट में ट्रांसफर कर देते हैं यहां पर हमने इस मैगी के ऊपर थोड़ा से स्प्रिंकल किया चिली फ्लेक्स और गैनो और साथ में ग्रेट चीज डाला है और सबसे उपर इसके हमने रखा है हो में बटर इसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल लिया है चली अब अब आप से मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो पर वो भी एक नहीं रेस्पी के साथ तो गाइस डोंट फॉर्गेट तो प्रेस्ट बेल आइकन तो गेट अल्ड़ नोटिफिकेशन आफ माई व